सर्वोच्च न्यायालय की बार बार फटकार के बाद SBI ने अंततः कुछ चीजों को हिडन करते हुए अपने चुनावी बॉन्ड से संबंधित आंकड़े इलेक्शन बोर्ड ऑफ india को सौंप ही दिए हैं। फिर भी उसमें यूनिक कोड नंबर नहीं दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने फिर SBI को लताड़ लगाई है और कहा है कि आप पूरी सूचना मुहैया करा दें। हालांकि SBI state bank of India ने सुप्रीम कोर्ट से एक याचिका के द्वारा समय मांगा था कि 30 जून के पहले हम के बाद ही हम इस सूचना को मुहैया करा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी इस SBI की याचिका को खारिज करते हुए उन्होंने जो समय दिया था 14 मार्च, 14 मार्च तक इन्होंने सूचना मुहैया करा दी। आप सात सौ तिरसठ पेजों की यह सूचना है जो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ india के साइट पर जाकर देख सकते हैं। आज की इस कक्षा में हम जानेंगे कि वह कौन-कौन सी कंपनियां हैं जिन्होंने सर्वाधिक Electoral Bond खरीदे हैं, अर्थात चुनावी चंदे दिए हैं अपनी अपनी पसंदीदा पार्टियों को। तो इसी क्रम में हम थोड़ी सी पहले की बात कर लेते हैं। अभी कुछ दिनों पहले सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड को असंवैधानिक करार दे, दे दिया है और कहा है कि यह सूचना के अधिकार के अंतर्गत इसको शामिल किया जाना चाहिए। तभी से लेकर यह बवाल खड़ा हो गया है। आइए जानते हैं कि वो टॉप टेन कंपनियां कौन सी हैं जिन्होंने सबसे ज्यादा Electoral Bond खरीदे हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि क्या होता है चुनावी बॉन्ड। चुनावी बॉन्ड क्या होता है? जैसे 2017 के बजट भाषण में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा था कि अगर किसी व्यक्ति को 2000 रुपए से ज्यादा का चंदा किसी अपनी पसंदीदा पार्टी को देना है तो वह SBI के किसी भी ब्रांच में जाकर चुनावी बॉन्ड खरीद सकती है और अपनी पसंदीदा पार्टी को दे सकती है। उस व्यक्ति का नाम, उस पार्टी का नाम आरटीआई एक्ट के तहत भी नहीं आएगा। ऐसा कानून लाने के लिए, ऐसा अधिनियम लाने के लिए इन्होंने संविधान में संशोधन भी किया था। तब से यह चर्चा में रहा। जनवरी 2018 से मोदी सरकार ने चुनावी बॉन्ड स्कीम को लागू कर दिया, तब से यह चर्चा में है। तो 2018 से चुनावी बॉन्ड जारी किए गए हैं, जिसका मकसद क्या था? कोई भी जब स्कीम लॉन्च की जाती है तो उसका एक अपना उद्देश्य होता है, उद्देश्य मोटो होता है। मोटो यह था कि चुनावी चंदे में पारदर्शिता लाने की दृष्टि से यह चुनावी बॉन्ड जारी किए गए हैं। लेकिन आंकड़े तो कुछ और ही बता रहे हैं। आप ऐसी ऐसी कंपनियों के नाम सुनेंगे जिन जिनको आप आमतौर पर नहीं सुनते हैं।
आप कुछ ऐसी कंपनियों के बारे में भी जानेंगे कि जिनकी आमदनी 10 करोड़ रुपए है और उन्होंने 400 करोड़ से ज्यादा चुनावी चंदे दिए हैं। कुछ ऐसी कंपनियों के बारे में भी आप जानेंगे कि जिन पर पहले ईडी या सीबीआई का छापा पड़ा, उसके बाद उसने पार्टी फंड में कुछ पैसे जमा कर दिए, कुछ मतलब करोड़ों में। उसके बाद उस कंपनी को फिर डील मिल जाती है, कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है, या कहीं ना कहीं से संदेह के घेरे में electoral bond scheme को संदेह के घेरे में ला देती है। विपक्षी दलों, राजनीतिक पार्टियों का क्या कहना है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। हम आज की इस कक्षा में उन top 10 companies को जानेंगे जिन्होंने सबसे ज्यादा Electoral Bond को खरीदे हैं। इसी क्रम में पहली कंपनी का नाम है फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज। फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज नाम की एक कंपनी है जिन्होंने एक हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए के चुनावी बांड खरीदे हैं। यह कंपनी क्या करती है? यह फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज की बात करें तो यह एक लॉटरी कंपनी है। यह एक लॉटरी कंपनी है जिन्होंने एक हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए के चंदे दिए हैं। इस कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी और कंपनी का हेडक्वार्टर तमिलनाडु के कोयम्बटूर में है। कोयम्बटूर हेडक्वार्टर वाली यह कंपनी एक हजार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए चुनावी बांड खरीदकर किसी न किसी पार्टी को चंदा दी ही होगी। लॉटरी वाली कंपनी है, नाम है फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज। टॉप टेन कंपनियों में बात कर लेते हैं। दूसरी कंपनी जिन्होंने सबसे ज्यादा चुनावी बांड खरीदे हैं, Megha engineering and infrastructure limited, नौ सौ छाछठ करोड़ रुपए का इन्होंने चुनावी चंदा जमा किया है, Electoral Bond खरीदा है SBI से। तो यह कंपनी क्या करती है? डैम्स और पावर प्रोजेक्ट का काम करती है। कंपनी की स्थापना दो हज़ार छह में हुई है, हेडक्वार्टर तेलंगाना के हैदराबाद में। तीसरी टॉप टेन कंपनी में कौन सी है? Quick supply chain private limited, इन्होंने चार सौ दस करोड़ रुपए का Electoral Bond खरीदा है। यह कंपनी लॉजिस्टिक और सप्लाई चेन कंपनी है। स्थापना नौ नवंबर दो हज़ार को हुई है। कंपनी का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में है। अगली जो चौथी कंपनी है वेदांता लिमिटेड, चार सौ करोड़ रुपए इन्होंने दिए हैं। वेदांता लिमिटेड की बात करें तो ये देश की सबसे बड़ी माइनिंग कंपनी है। इस कंपनी की स्थापना पच्चीस जून उन्नीस सौ पैंसठ को हुई थी। हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में है। अगली कंपनी के का नाम आता है वो है हल्दिया एनर्जी लिमिटेड, तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपए के इन्होंने Electoral Bond खरीदे हैं। मुख्यालय पश्चिम बंगाल के कोलकाता में है। यह कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई। थर्मल पावर प्लांट कंपनी की, की कंपनी है। भारती ग्रुप एयरटेल, इन्होंने दो सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के Electoral Bond खरीदे हैं। ये भारत की सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी है में से एक है। इस कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई। कंपनी का हेडक्वार्टर दिल्ली में है। Excel mining and industries limited दो सौ चौबीस करोड़ रुपए इन्होंने चंदे के रूप में दिया है किसी न किसी पार्टी को। माइनिंग कंपनी है, स्थापना उन्नीस सौ पचास में हुई, हेडक्वार्टर मुंबई में।
Western UP power transmission company 220 crore रुपए इलेक्ट्रो का इलेक्ट्रोल बांड इस कंपनी ने खरीदा है। कंपनी की स्थापना 11 सितंबर 2009 को हुई। हेडक्वार्टर उत्तर प्रदेश के कानपुर में है। Keventer food park infra limited एक सौ चौरानवे करोड़ रुपए का इन्होंने इलेक्ट्रोल बांड खरीदा है। कंपनी डेयरी प्रोडक्ट्स का बिजनेस करती है। डेयरी प्रोडक्ट्स मतलब दूध से संबंधित। स्थापना 2010 को हुई थी। कंपनी का मुख्यालय कोलकाता है, जो पश्चिम बंगाल में अवस्थित है। मदन लाल लिमिटेड एक सौ पचासी करोड़ रुपए का ये एक स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। कंपनी की स्थापना उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। हेडक्वार्टर भी कलकत्ता में है। कलकत्ता की तीन चार कंपनियां हैं, मुंबई की दो तीन कंपनियां हैं, तमिलनाडु तेलंगाना की भी कंपनियां शामिल है। भारतीय एयरटेल भी शामिल है। चुनावी चंदा देने वाली बड़े टॉप टेन ग्रुप्स में आती है कि जो चुनावी चंदे के आंकड़े जारी किए गए हैं, SBI ने इलेक्शन कमीशन ऑफ india को दिया है, तो उसके मुताबिक सर्वाधिक चंदा प्राप्त करने वाली पार्टी BJP है। BJP को साढ़े छह हजार करोड़ से ज्यादा के चंदे प्राप्त हुए, साढ़े छह हजार करोड़। उसके बाद तृणमूल कांग्रेस को 1609 करोड़ और तीसरे नंबर पर कांग्रेस आती है, जिनको 1422 करोड़ रुपए चंदे के रूप में मिले। चौथे नंबर पर भारत राष्ट्र समिति है, उन्हें 1214 करोड़ रुपए चुनावी बांड के रूप में मिले हैं। यह जो चुनावी बांड खरीदने की योजना थी, यह योजना तो चंदे में पारदर्शिता लाने की दृष्टि से की गई थी, लेकिन दिखता कुछ और नजर आता है। बताइए, जिस जो लॉटरी की कंपनी है उसने सबसे ज्यादा चंदे दिए, किस पार्टी को दिए, ये भी आंकड़े बहुत ही जल्दी आपको दिख जाएंगे। यूनिक कोड नंबर जब SBI उपलब्ध कराएगा ECI को, तो ECI की वेबसाइट पर उसको अपलोड कर दिया जाएगा, आप भी देख सकते हैं। ये रही चुनावी बांड से जुड़ी हुई हमारी कक्षा। आपको कक्षा हमारी कैसी लगती है, आप कमेंट सेक्शन में जाइए और अपने विचार दीजिए। अगर आप हमारे नए पाठक, नए दर्शक हैं तो कृपया चैनल से जुड़ें और लोगों को भी जोड़ें। पुनः नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।